स्वागत है आपका जीबेन 24 में और मैं हूँ आपके साथ रीशु चौधरी खबर सासा राम से है जहां चेनारी थाना शेत्र के गाय घाट में गुपता धाम जाने के दोरान शर्धालों से भरी पिकप वैन पलट गई जिससे चार महिला शर्धालों की मौत हो गई जबकि साथ से अधीक लोग गंभीर रूप से घायल हुए है बताने के पिकप वैन पर 25 से अधीक लोग सवार थे और सभी लोग कैमूर पहारी स्थित गुपता धाम दर्शन के लिए जा रहे थे इसी दोरान कैमूर पहारी पर चड़ते समय गाय घाट के पास पहारी सरक से नीचे वैन पलट गई इसके बाद चीक पुकार मच गया मृतक चारों महिलाएं हैं वहें घायलों को पहले तो चेनारी के सामुदायक स्वास्त केंडर लाया गया जुसके बाद वहां से सभी को सासाराम के सदर अस्पताल रेफर कर दिया गया है बतादे की पिकप वैन भोजपुर जिला से सासराम के गुपता धाम दर्शन के लिए जो रही थी मृतिकों में बकसर के डुमराव की रहने वाली मीरा देवी भोजपुर जिला के कृषना ब्रह्म की रहने वाली साट वर्शिय परमेशवरा देवी भोजपुर जिला के ही शाहपूर थाना शेत्र के चंद्रावती देवी तथा बिहिया थाना के बेलवनिया गाउं की रहने वाली तेत्रा देवी है सूचना मिलने पर स्थानिय लोग तथा चेनारी ठाना के पुलिस मौके पर पहुँची वन्वेभाग के अधिकारियों एवं कर्मी भी मौके पर पहुँचे तथा गाईलों को पिक अप वैन के अंदर से निकाला एवं सभी को चेनारी के सामुदायक अस्पताल भेजा गया जिसमें दुर्गटना के बाद चार की मौत हो गई वहीं चैया साथ लोगों को गंभीर रूप से चोट लगी है सभी को सासा राम के सदर स्पताल में इलाज के लिए ले जाया गया जबकि 12-15 लोगों को हलकी फुलकी चोटी आई है उन सब का भी इलाज कराय जा रहा है कि लड़का का तनाव था कि लोग जा रहे थे उसमें उसमें 20-50 आदमी थे फुलट गई गाड़ी लोग है दो आदमी मर गए है बहुत सारे प्रियोस हैं उनको अस्पताल लाया गया है उसमें भी लोग है इलाज चल रहा है जो विफर या गया है उनको हम प्रक्ना ले जा जो गाय घाट के समय घटना हुई है उसके क्या करना चाहेंगे आप पर जाना संख्याय में लोग सवार्त है इसके कारण गाय घाट पर दुरगटना हुई है जिसमें 4 वेस्तिकी मिर्थु है और 26 लोग इलाजरत जो क्रिटिकली इंजर्ड है उनको सदरस्पिताल रिफर क अब जो गाय घाट के समय घटना हुई है कितने लोगों की मौत हुई है उसमें अभी तक ने जो निउस है उसके चार मौत हो गई है कितने लोग रेफर हैं अब 26 लोग तो हम लोग कहां है आया हुआ है ज्यादा है और जाने की सम्धावड़ा है यह लोग जो है ज्यादा गायल है कुछ लोग उसमें से बहुत ज्यादा गायल है क्या नाम हूँ आपका अभी के लिए वस इतना ही बिहार से जुड़ी ऐसी तमाम बने खबरों को जानने के लिए आप बने रहे हमारे साथ और देखते रहे हैं जीमेंट 24